नमस्का सिटीजो चैनल में आपका स्वागत है हमारे साथ में डॉक्टर संतोष ठाकरे जो राजनीती में लगादार वनिस्तर नोगत से सक्रिय है से पहले भी कॉलेज छात्र राजनीती में भी सक्रिय रहे है उसके बाद में दो बार चुनाव लड़ चुके पद्वीधर चुना जाता है City का और पद्वीधर नोगोती दो चुनाव पद्वीधर संगों को के संतोष ठाकरे लड़ चुके हैं आई जानते हैं उनसे कि अब जो चुनाव होने जा रहा तब वो चुनाव रखते चूंकि संतोष ठाकरे भी राजनीतिक थे लेकिन साथ में शिक्षक और पद्विदर होने के कारण उस समय राजनीतिक इसमें इंपोर्टेंस इतना नहीं था क्योंकि शिक्षक और पद्विदर से जो चुंकरा है वही लोग करे रहे थे कई साल तक 25 साल तक लगाता जिस मद्दार संग से संतोष ठाकरे खड़े थे प्रात्य पक्विटी देश्मुक ने उसका नेतरु तो किया उसके बाद में तंजित पार्टिल के पास में मद् सक्रियता के साथ में इनवाल हो गई है यहां तक कि माजी मुख्यमंत्रिय और मंत्री संत्रियों में सबने प्रचार के लिए सभाय भी ली है कैई जिएक तो सभाओ के करण मुकत में दर्ज हो गए है तो क्या यह सारी चीजे इस मद्दार संग के लिए कितनी आउशक है जा सब्सक्राइब जो चुनाओं होने जा रहे हैं यहां पर अब चुनाओं ने पूरा राजनीतिक रंग ले लिया है पहले जब चुनाओं होते थे तो पता नहीं लगता था आम जनता को कि शिक्षक मद्दार क्या होता है प्रतितर तो थी के कॉलेज से निकला वेकती रहता था तो उसको पहले रहता है कि मेरा रेजिस्टेशन कब हो वोटर में तो कही है इस बाच चाती उसका तो भी थोड़ा है शिक्षक मद्दार संग बीटी देश्मुक चुन के आते रहे लेकिन कहीं आम जनता ने जनता के विस्तात में उनका चुनाओं का कहीं संपर्क नहीं आय कि आप भाच भाच चुन कराएंगी है या महाविकास आगाडी चुन कराएंगी या लोग शिक्षक को वोट देंगे क्या आपको रखते हैं इस मद्दार संग के बारे में अभी पहले के चुनाओं में और अभी के चुनाओं में काफी फरक अंतरा आया है फरक पड़ा है वो इसलिए है कि पहले यह सारे जो चुनाओं थे तो शिक्षक को की संगटना होती थी विमाशी याने विदर्वय माधनिमिक शिक्षक संग और शिक्षक परिशत यह दो मुख्य संगटना होती थी और सिनियर कॉलेज में नूटा बिटी देश मुख्य अध्यक्षता में और एक दुसरे को यह समर्थन देते थे बिटी भाव चुनाओं लड़ते थे पद्विधर में से तो उनको विमाशी जो जिसका नेत्रु तो खोट्रे साहब करते थे वसंतराव जी खोट्रे वो भी दो बार आमदार रह चुके है यह मिल से रह चुके है शिक्षक मद्दा करके ही चुनाओं लड़ते थे और वह इतना सिस्टेमेटिक होता था कि जिले के अध्यक्ष को अगर बता दिए कि अपना केंडिडिट वुमिद्वार यह है तो वह अपने तालुक का लेवल के सारे फिर यूनिट लेवल के स्कूल या कॉलेज लेवल के सारे अध्यक्ष क को बुला के तो मैसेज देता था तो वह अपने बिल्कुल प्रामानिकता से काम करते जो जो विचारधारा से जुड़ा है उसी विचारधारा से काम करते थे और वोटर बहुत काम होते थे पहले-पहले 1200-1500 में भी लोग जित के आए मैंने तो 2400-2500 वोटों से बिटी है कि 200 वोट अगर अपने ले लिए तो इधर से अपने जीत के आएंगे क्योंकि सबने जन्रल जो अपनी कॉंसिशी होती है विधान से बागी तो उसमें उन्होंने प्रयास करके देखा जब उनके ध्यान में आया कि यहां नहीं अपनी दाल गलती तो फिर भी यह रास्ता अच्छा है करके जैसा कि बैक डोर एंट्री वाला ही बोल सकेंगे उसको तो इसमें आने लगे है अपना दल बल अर्थ का प्रयोग करके भी अपनी इत्मी जीच सकते हैं ऐसी धारना है उनकी हो गई तो इसके कारण जिनके पास भी थोड़ा अभी तो करोड़ों में बात क करेंगे कि इतना में लमारे करता हुने न पड़ा लिखा अदमी भी राश्टरपती कांज़ाओ में ऱसकता है तो लोगों के लोगों सांव कि जाते हो अपर हाुज बोलता है इसको लेकिन आपको सब शेतर दिये पद्विदर मद्दार के शेतर दिया है इसमें तो एक इस प्रक्ति प्रक्ति है जाता है आगे प्रति जिए इसमें स्वराज्य संस्ता का होना चाहिए यह ईत उल्डे तो यह द्हें में रखते हुए या फिर या कुछ लोगों को कि विधान समास की अच्छ आच्छे लोग एक है समास सेवा के खशेतर में हैं उद्यमी हैं उनका भी होना चाहिए तो विधान समा में से विधान प्रिशद में कुछ लोग जैसे कि आभी महामें राजजपाल के पास 12 लोगों की लिस्ट पढ़ी हुई है जिसको अभी तक उ वारतिनित्म होना चाहिए सबकी आवाज वहां उठनी चाहिए सब लोग ओना चाहिए कोई जंडरल चुनाव लजना नहीं चाहिए पर उनका ग्यान इतना होगा उनका अनुभू इतना होगा जो एक कानूनर फाइदा दिया हुए उसका गैर फाइदा ले रहे हैं लोग लोग नहीं चाहते हैं कि सरकारी कर नहीं चाहते हैं नहीं कि स्थाने ऊपया करना की, और दूसरा यह राजनीतिक पार्टियों के भी हिसाब से अच्छा हो गए जिसको विधान सभा में टिकिट नहीं दे पाते तो उसको बोलते जैसे कि धांडे साब ने प्रयास किया था चांदुरेलवे से टिकिट नहीं मिला तो ठीक है शिक्षक में लड़ो भी हम समर्थन द उतार पाते उन लोगों के लिए फिर ऐसा है तो ऐसे में जहां अभी नेत्रूत करना था दूसके जो वह मैंसुच करे में शिक्षकों की समस्या दिन रात वो जहां समस्या है मेरे कया हाल है क्या सुधार होना चाहिए कोन सी आवाज उठाना चाहिए प्रब्लम्स कैसी कैसे बढद रहे हैं सरकार ध्यान नहीं दे रहे है सांस्ता चलक नीर भर रहे एक बार informative doors तो संसताचालक से विवाद सिक्षक हो गा, तो अजिस शंसताचालक चुनकर आता है, तो वही प्रतिवादियों और वही नयायदिश होगा, तो इनको नयायय कहाँसे मिलेगा? तो यह बात कितनी उचीत है? क्या संस्ता चाल का अच्छा नेतरु तो नहीं कर सकता नहीं कर सकता है। नहीं कर पाइंगे, प्राया दर्द प्राया प्राया होता है। ज्शिक्षक यह दर्द मम्लिसा का मैं अ।ols युसरा साल के जाना है, तो मैं ने ने घर कर देância है नाही कर्लिसे है, जेम यह सब्सक्राइब पर कमस्वा भारी में उसकों मालूमी हैं कि पास साले के बाद मुझे उनके लोगों के सामने जाना है, तो मैंने यह करना जरूरी है करके अगर मैं नहीं आवाज उठा था नहीं करता क्योंकि कई सरे मसले होते हैं कि जो सरकार नहीं हल कर पाती अभी जो सरकार ने पहले किये थे जो सरकार में अभी महाविकास अगाड़ी की सरकार है उन्होंने जो जो वादे किये थे कहा पूरे क करने के लिए बोलना कि हम ऐसा करेंगे आपका ऐसा करेंगे पर कुछ बाते हैं जो बगर पैसे की की जा सकती है इसके कारण सुविधा हो सकती है शिक्षोक का सर उचा रहेगा इस तरह से कुछ कर सकते हैं इसमें फाइनांशियल नहीं आता है बढ़ा को पैसे का प्रेशन नी आएगा ऐसे काम भी कर सकते ना इसे भी काम हो सकते हैं अच्छी ववस्ता होना चाहिए टीचिंग की अच्छी ववस्ता होना चाहिए गवर्मेंट की बीस्कूल है ने ने उसके लिए जो पहले ग्रांट्स मिलती थी कुछ साथ तक आठ तक पहले तो अभी वह नहीं मिल रहे क्योंकि उन्होंने नौन खोल दी नौन खोल दी इसलिए तो व्यवस्ता नहीं हो रही है अभी जैसा कि राइट टू एजूकेशन है तो यह बील पास हुआ है तो हमने सिरिकान देश्पांडे के साथ में 2008 के चुनाओं में हमने हमारे मैं में दिया था कि हमारे घटना में दिया हुआ है कि 14 साल के बच्चे को निश्चुल्क पड़ाई होनी चाहिए सारा व्यवस्ता गौर्वर्मेंट ने करना चाहिए आज भी है राइट व्यवस्ता पास भी किया है प्रतिबाताई जी ने जब वह माहा मही में राश्टर पती थी अपने देश की पर वो कहां इंप्लिमेंट हो रहा है गौवर्मेंट अपना बरडन जो है कि लोग लग जाते है यह बात होती है चार दो बाहर के लगके बी अपने एक दुकान तो इसलिए उत्र ही उनका इंट्रेस्ट उसके बाद में अच्छा स्कूल बनाना अच्छा वहां के इंफ्रास्रक्ट्चर खड़ा करना बच्चे याद रखेंगे कि मैं स्कूल में पड़ा हूँ ऐसा कहा करते हैं नॉन ग्रांड स्कूल तो इतने बेकार हो गया कि जहां मास्टर पर इदल आते ऐसी आवस्ता है नॉन ग्रांड कॉलेजस की और स्कूलों की अभी दो मुख्य समस्या है हमने जो भी 15 जिन से सारे लोगों से चार्चा की शिक्षक को चाहिए दो मुख्य समस्या है एक समस्या है कि 2005 की पेंशन लागू करना है जो 2005 के बाद में आपने आवदेन किया जो भी आपके मैनेजमेंट से पगारता ही होगी वह पगार आपको क्यूंकि वह उसमें नौम सकित्ते लागव यह ता आपको मालू मैं यह दो मांगे हर व्यक्ति जित्ते भी 27 लोग है सब के सब बोले कि अंगोर क्या आपको लगता कि किसी प्रकार स मैं क्यूं है आप से इसले पुचल का अभी उम्मेदवार नहीं किसे पर्टी से नहीं हो आप निश्पक रूप से पता सब्सक्राइब क्या सरकारिये कर सकती है अगर थान लिया तो कर सकती है अगर अपने स्टेट के सियम साब को ऐसा लगे कि मेरे आंका एजूकिशन कॉलिटी एजूकिशन होना चाहिए मेरे बच्चे हरक्षेत्र में अच्छे तयार होके जाना चाहिए तो कर सकती है फाइनाशल बल्डन आएगा विवस्ता करो दूसरे खर्चे कम करो हमारा इतना चोटा बजट है वन पॉइंट सम्थिंग बजट है हमारा आप स्विडन में देखोंगे तो तेरा परसंट है उनका क्रॉस जो इंकम होता है वहां का उससे तेरा परसंट वह शिक्षा के उपर करते हैं आप कई ऐसे सरे देश है अभी तो रिकलेक्ट नहीं कर पाऊंगा मैं कि जहां शिक्षा का सर इतना हूचा है और शिक्षा के ऊपर ही खर्च करते हैं यहां तक कि शिक्षकों को इतनी सम्मान दिया जाता है कि जज़ भी शिक्षक के ऊपर कोई मुकदमा चल रहा ह तो जज़ शिक्षक अगर आता है कोट में तो जज़ उटके खड़ा होता है कि इतना सनमान मिलता है और प्राथमिक शिक्षक पर जादा काम करना पड़ता ज्यादा मेहनत करते हैं बेसिक लेवल पे जहां शिक्षा पर खर्चा करना चाहिए मैं यह कहूँगा सारे चिलाएंगे मेरे नाम से आप अगर हायर एजुकेशन पर थोड़ा कम खर्चा करके क्योंकि बच्चे सेल्फ स्टड़ी कर सकते हैं आप अगर प्राथमिक शिक्षा पर ध्यान दे मिडल स्कूल की शिक्षा पर ध्यान दे तो अच्छा होगा कि मुद्दा किसी ने कोई इत्ते में भी सभी आमदारों से करीब करीब जो खड़े होने वाले सभी से मिल चुका हूं किसे यह कहीं नहीं आया कि प्राइमरी पर यहने इधर का बजट कम करके इधर का बढ़ा चाहिए किसे एक शिक्षक की सेलरी अगर देड लाग लगते सी देड़ और दो लाक रहेगी तो वह आपाउइमेंट के समय रेविन्य ज्यादा देगा इधर तीस और बतीस जार सलरी रहेंगी तो देते समय वह कम देगा दो-तीन लाग देंगा इधर पचास-पचपन लाग, शाठ लाग देते हैं लोग, तो इसलिए सभी का ध्यान हाइर एजूकेशन के उपर है, हाइर एजूकेशन के उपर अपवाइमेंट तक सीमीत है, उसके बाद मैं कॉलिटी एजूकेशन पे, बड़े दुख से मैं कह रह पे, कि अच्छा सिक्षन भी गाओं के दिहात के बच्चे है, उनको अच्छा सिक्षन होना चाहिए, मेरे कॉलेज में दिसंबर उन्निस से एक भी पिरेड नहीं हुआ, पहले से, आप जा के बच्चों को पूछ दो, हाँ, उन्निस दिन बाद पूरा साल हो, एक साल बर एक प्राथमिक शिक्षकों को स्विडन में बहुत उचा स्थान है, सबसे अच्छा स्थान उनको सन्मान समाज में मिलता है, हमारे ऐसा हुआ नहीं, प्राथमिक स्कूल बोले तो कोई भी अपना केजी खोल दे, केजी वन केजी टू खोल दे, कैसे भी अपने एक अंट्रेन बच्ची को पढ़ाने लगा दे, और होगा है, शुरू ऐसा होगा तो वो तो परावल भी हो जाएंगे, उसमें से टीचर बनेंगे, आप शिक्षा सित्र से होगा है, कई बार हम वीडियो देखते हैं, तो उसमें देखते हैं, निका स्पेलिंग पढ़ते नहीं आता, एक्जक्ली लिखते नहीं आता, एक्जक्ली प्रोनॉशेशन करते नही क्या है, फार से, सेलेक्शन कमिटी जो एक टीचर की, बहुत बड़ा फार से, कहीं उसका दिखा यहां कितने है, 55% है, ओके नेट हो, ओके पिसदी हो, यस, पर हाँ, उसको टीचिंग आता की नहीं आता, बोलते आता की नहीं आता, प्रणूशे आता की नहीं आता, खड़े है, पान खाते हैं, खड़े रहते हैं, अपने चवराय पे और पान थेले पे, पान टपरी पे, मैंने कई शिक्षकों को टोका, कि भई तुमा क्या रहेगा, वो भी खड़ा खाने, स्टूटन भी वहीं जाता है और टीचर भी वहीं जाता है, दोनों खड़े तो उसको लग से आपने आपको बदलना चाहिए होना चाहिए है नहीं आते पहन के मैं एक भी दिन एक भी दिन कॉलेज में बगर गनवेश में दिखुँगा उस दिन मुझे एक हजार उपर तुम करना करके क्योंकि मैं तभी बोल सकूंगा ना बच्चों को कि तुम ड्रेस में आओ डिसिप्लिन कैसा बनेगा कॉलेज में आप अपना आइकार्ड गले में डाल कि आओ आओ अपना ड्रेस में आओ बच्चे सुनते हैं कच्रा नहीं करना चाहिए स्थाप रूम के बगल में बहार दर्वाजे से बहार मूह निकालते और थुक देते बच्चे कैसे कैसे वो संसकार करेंगे कैसे पड़ाएंगे बड़े बेकार हालत है मैं चाहता हूँ एक बार आप रिभीव लो आप मैं भोल रहा हूं इस पर नहीं एक बार आप ही जाके दो चार पास बिस कॉलेज को एक डिस्टिक के जाओ और देखो कि हायर एजूकेशन की हालत कैसे बन गई है इसको हायर एजूकेशन बोलते है क्या कुछ नहीं है आपको सुनते हुए है अजीम लगेगा टीचर्स को वो कौन सा सब्जेक पढ़ा रहा है ये भी मालूम नहीं है बच्चे बोलते हम शर घंब एक्साम लेने लगा है ना उसमें टाइम टेबल बनाया कॉलेज को बनाने को लगा हमने कौंट में मैल पर दाल देंको अपने वेपसाइट पर कॉलेज के और नोटीज बोड परोड पी चिपका दिये मत्चाहे सर उसमें दो पीर में दूंकर नहीं हैं अबнос fell dass सब्सक्राइब एपने को मालूम नहीं होते हैं जो टीचर पढ़ाता है मैं तो उनके डिपार्मेंट से आयोए डिपार्मेंट के लोगों ने बनाया हुआ टाइम टेबल में तो साइन करता हूँ पाँ मुझे रहे हैं साथ पेपर होना चाहिए साथ पेपर है इसमें जब बच्चों ने बोलाकि यह नहीं है उद्थ लगाते हैं जट लगाते ने टापिक बता दिया तो टीचर ने बोलते हैं बच्चों कॉलेज में आपके बात ने चोड़ देते हैं नहीं अभी जिसे बात अब सिक्षक मद्दार संग कि हार संवस्य शिक्षा की है पूली के कुन आमदार बोलेंगा कि उनको मत क्लासेश लेने को बोलो करके कुन बोले कुन साम्दार बोलेंगा कॉलेज में आई ये को आप चार्ट नहीं मार सकते हैं या आप गुट्टी नहीं दे सकते हैं कुन आमदार बोलेगा कि नहीं नहीं बोलेगा फाइनाशियल मैटर में छुट्टियों के बारे में चुट्टी मिलना चाहिए उनको सेलरी सेलरी पिस आयेगा ना बिल्कुल आएगा पर उसके गलती आगर उसको गिना दे कि लिए लेता है ये क्लास में ही नहीं जाता प्रप प्रप्रेशन करो रोज विदा उट किताब पड़े आप क्लास में मत जाओ उसके लिए गहनटा दिया है इसमें अन्य देड़ घंटा आपने जोब का जो समय उसमें से देड़ घंटा आपको दिया है कि आप लाइबरी में जाओ किताबे पड़ों कई बार देखा है मैंने चार-चार पास-पास साल जो उन्होंने अपने पोस्ट-गाजिशन समय पढ़ा उसी के ऊपर वो चला रहे हैं कोई ऐसा दुकां कोई होगा ऐसा बिजनेसमन कि एक बार स्टॉक भर दे तो उसी के ऊपर वो चला रहा करके पूरे आप दस साल की नोट्स चेक को रो बच्चों की दस साल की नोट्स देखें आप का अनुब है तो जो मैं बोल रहा हूं उसको आधार मिल गए सबसब्सक्राइय को का सनमान सेफफ़ों को सभी नार शनाव है आंदार ऐसे समय सब्से मिल पहत danger है ऐट कोई ऐसा आमधार बन जाए है कि यह शिक्षा व्यवस्ता कुछ को तो शुगर कोटेट होना चाहिए उसकी पॉलिसी कामदार की भी जुम्मिदार है वो शुगर कोटेट अगर उसने दिया जैसे कि दवाई बहुत कड़वी होती है लेकिन उसको कोटिंग रहता है तो उसके कारण हुआ हम उसको निगल सकते है ने तो थूक देंगे हम तो उस अगर इसको निपटने की कोशिश किया तो सब जगभे आंगे अभी पूरा अभी तक बंध है आप तो जानते है वह आनलाइन फ़ानलाइन वह सब नाठा करना उटंकी है कुछ भी नहीं है वह नाठंग से टीचर को समझ सकता है ना तो बच्चे समझ पकते हैं तो आप तो आप फिर जाओंगे तो किसी के मॉडिल सगर लोंगे तो बहुत सारी अभी कंपनिया भी ऐसी आ गई है आप बिल्कुल आसानी से यह तो भी टीचर कर देंगा तुम्हारा पर वह किताब अगर एश्वंत्रा चौहन मुक्तव उनिवसिटी उनके इतने अच्छे कोर्स के ब मुक्तव बना सकते हैं पर वह बनना चाहिए करना चाहिए यह आमदार ने यह चशर करते हं तो बच्चो के प्रति भी उसका उत्तरदाईत को होना चाहिए कि हमारे शिक्षक जिन बच्चों को पढ़ाते हैं वो भी क्या जिम्मेदार नागरिक बनें एक सुजबूज वाल बच्छों की भी शिक्षा के प्रतिव दासिंता बढ़ गई है, रिजूक्षन में, क्योंकि जॉब करने के बाद उनको नोकरी मिलती नहीं, ग्राज़ूट होने के बाद उनको जॉब मिलेगा, इसको कोई गारंटी नहीं है, गारंटी नहीं है, इसलिग उनको लगता की मेरा पढ़ा, भ हुआ है, तीन साल से मpta होग होगा है, उसको की क्लास में करके आज वो नहीं है क्योंकि दोई जने बोलते हैं अच्छा आपका है कल बुला हो सबको कल देखेंगे क्योंकि अपना टॉपिक मैं अभी नया टॉपिक शुरू कर रहे हुए तो मुझे पढ़ा है तो मुझे पढ़ा गया मैंने केशर बात कर दो तो तीचर को प अच्छों के प्रति अटेश्मेंट नहीं सोशल की मिक्सिंग नहीं उनका और शिक्षों को का उडिसरपेर हो जाते हैं चार गंटे कॉलेज में रुके उसके बाद में उनको उनका टीचर दिखता नहीं हमको दिखते थे गाव में फंक्शन में हम पाउच हुते थे और अच्छा एकस है तो मुझे मजबूरिय में आपके साथ में बढ़नों लेगा हैं साथ में मैं नहीं बढ़ना चीए कि मुझे पढ़ाया हुनुना ने इस और गुडनेस ये आपका अच्छा पन है कि आपने ये सोच्ते हो लोग कल पिल चर्चा हुँई तो सारे लोग पु किसी पार्टी आई। मैं यह चाहिँ है अप कि चुन आउ लड़ना पड़ता तो आप मद्दारों को क्या वाहळे करते हैं? मद्दार के साथ में стать मैं यह चाहिए आप उस सिख्षे को ऑदोhère से क्या चाते है जो चुन के Czech आएगा आप क्यों इसके आप किया वादे करते हैं कि मैं यह करूँगा सिक्षा मांगे कि अपनी मांगे मानने करवा सकते हैं जब हम शिक्षक करके अपना कर्तव निभा सकते हैं हम अगर इमानदारी से क्लासिस लेंगे हम अगर वहीं रुखेंगे जिस गाउं में हमारी नोकरी है वहां रुखेंगे वहां समय देंगे गाउं के लोगों के लिए भी और गाउं के बच्चों के लिए भी वो देना पड़ेगा आप तो ऐसे है कि अब डाउन में तो यह होत करते हैं कि करते हैं ठीन मНе घंटे लगते हैं यह जो पैसा तो एक जफिम दे तो शिक्षकों को पहला अपना दाइत्व समझना चाहिए अपना रहन से पहले तो शिक्षकों ने अपने दाइत्व जो है वो समझ के काम करना चाहिए और रही बात है तो छोटी-मूटी समस्या रहती है अभी सबसे ज्यादा कोई समस्या शिक्षकों की वह ऐसी नहीं है क्या समस्या है हमको जन्गन्ना में लगाते हमको यह को ना की कि पिशन की इस है यही उनके जान प्यार है वो जिसका पैसा ले रहे वह जाने में तो नहीं नहीं बोलेंगे और कॉंट्रक्ट होना चाहिए पश साल का है बास पास साल अच्छा पड़ा था अगले पास साल मिलेगा नहीं पड़ा है तो घर पे जाओ पंशन मिलेगा न तुमको तुम तो ताकि वो अपने आपको औरियंट करते रहेगा अपने आपको रिफ्रेश्ट करते रहेगा वह जाती है एक बार लग गया तो अप्टू दे रिटार्मेंट उसको कोई यह नहीं है उसका के प्रमोशन मिलते जाते हैं रहुत सारे बैरिकेट्स लगा दिये हम उसमें भी र जर्नल में आपका रिसर्च पेपर होना चाहिए क्या कर दें लोगों ने इतने जर्नल निकल गए उनकी तो साल में 20-25 पेपर लोग एकर रहें बीस और पचीस पेपर का कितना अध्यन करना पड़ता यह क्या क्वालिटी रहेंगी आपकी इसमें से रास्ता निकाले हर चार मैं अधिमेटिक से रिफ्रेशर कोर्स में बढ़ जाता हूं यह कुछ कॉमन होते है न एक बड़ा अच्छा सा नाम दिया जाता है उसको कि मल्टी डिसिप्लिनरी मल्टी डिसिप्लिन में बन जातो एक म्यूजिक के टीचर उसने डॉक्टर बाबा साम में थोट में रिफ् किने भी अभी तक कि आवे दन नहीं दिया है अ है जो प्रफोदल देना चैर्ए हो नहीं दिया है उन्होंने नव से मैं तो coma मॉन हूझ हुल वOoh तो नहीं देना प्रिस्प अब बोल रहा हैं कि प्रिसुब आउन्हें को गालिया देता है नहीं करता है कोिர EN themesoti हो तो शुरुवात उन्होंने की होंगी तो इस तरह से होते हैं तो आप क्यों नहीं करें फिर दोश दूसरे को देते कुछ भी नहीं वह अपने करियर के प्रती भी जहां उनकी सालरी पचास हजार रुपर से बढ़ेगी एक महने की पचास हजार बढ़ेगी सालरी असोशेट देर लाग की दो यह नहीं दोलाग की दोलाग के बन जाएगी फिर भी ओन एक यह जब अनका 2016 में सतरा में अठरा में उन्निस में भी नहीं इंट 2 15 में कर रहें चार साल लेट अ अपने करियर के प्रति नहीं है। गोवर्मेंट ने सकती से निपटना चाहिए। ट्रिपल सिट कोई नहीं घुमेंगा। बाहर मत निकलो। इंप्रिजन्मेंट होगा। आपको फाइन होगा। डंडे पड़ेंगे। सब घर में बैठे रहे न तीन-चार महीने। निकाल से यंत्रना है। सरकार। हम लिथर जीतनी आई हैं। हम उसको नजर अंदाज कर देते हैं। हमेरे पास लाइसन नहीं हैं आ जाते हैं। पकड़े तो फिर चार-पाच हजार फाइन हो गया तो फिर दोड़ धूप करके लाइसन निकालते हैं। तो यह जिम्मेदारी समझाने के लिए पहले तो सक्ति से निपटना पड़ेगा। हमारा यह है स्वाधिनता के समय हमने गवर्मेंट से अहसाकार अंदुलन चलाया था। कोई कानून हम नहीं मानेंगे। हम अपने गवर्मेंट का भी कानून नहीं मान रहे है। तो लोग अभी उसको कि मने गवर्मेंट का जो गांदी जी नहीं बता है। श्रकार करो करके अंग्रेज के गवर्मेंट का बोला है। अपने गवर्मेंट का नहीं बोला है, यह समझ आना चाहिए, यह स्कूल और कॉलेजिस में से बच्चों को बताना चाहिए. और क्या रहेगा आपकी चुनाव यदि आप लड़ते तो, और क्या क्या रहती थी आपकी बाउना क्या क्या कर सकते हैं? है कुछ अच्छे है, देखे महला को जैसा घर का महला है, उसे घर का भी पूरा काम करना पड़ता है और साथ में अपना अफिस का भी काम करता है, उसको काम से चुटनी नहीं है, दोनों यह बीभी अगर काम कर रहे हैं तो घर पे आके चाही वो गई भी बनाएंगी, हज्बन तो उसका डबल बर्डन बढ़ जाता है, फिर बच्चे को जन्म देना है, तो एक मा की हिसाब से उनको जो है, बच्चे का पालन पोश्चन जब तक बच्चा एक उसका विकास एक दो तीन साल तक नहीं होता है, तब तक उनको मैटरनेटी लिव देना चाहिए, पहले अभी छ आप क्या करते थे, वह मैटरनेटी लिव उनको एक साल तक होना चाहिए, अगर महिला चाहती है, कि नहीं, मैं आपने तीन साल तक अपने बच्चे की देख बाल खुद करोगी, तो हाप पेलिव देना चाहिए उसको, और वह चाहती है, कि मैं पास साल तक करती हूँ, तो व यह दूसरा जो है जो अटिचेस को में अपडेट करना चाहिए उसको में हर पास साल बाद उसका फिर से इंटर्यू अरी प्रक्रिभा पूरी होनी चाहिए कि है कि नहीं नॉलेज अपडेट कि बें आप उनाइन से कितने हमारे उनुसरी का हलत क्या हुग तो में पता चल गए करना पड़ा तो हम कहां है अभी अपडेट है हम 21 सदी में 20 साल हो गए प्रक्रिया जो है अपना जो चल रहा है वस्टाचार का सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कहीं ने कहीं हमारे पर्चेस पाउर में कमी नहीं है इन जो धान देना चाहिए समय के साथ हमने टेक्नोलोजी से जो अपडेट होना चाहिए वह नहीं है उसी से सत्यानास हुआ डॉक्तर बीयार वागमारे आपको चान करने आपके पास वह लोग नहीं है बराबर आपने फिर से हम जब एक शाधी करते कैट्रिंग वाला 300 रुपर बलता हम 200 रुपर प्लेट में उससे लेते तो 200 प्लेट में घर से नुक्सानी करना फिर अपने अटेम कट कर लेगा वह यहां इसा भी नहीं हुआ कि यहां 300 370 रुपर 5 को बुलाया उन्होंने छीतने कैमिलतों क्या मिलेगा अब यहां इसमें प्रㄷ्च को सिकार्ना निस्था ख explicit Co वेक्ति को आप बोलेंगे कि तुम काम संभाव लो परिशना जिसने ट्रेंडर भी नहीं भरा था उसको बुला के दिया गया यह क्या क्यों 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 दिया गया और और सब दिख रहा है ना और जहां जहां आपनरा साल पहले इस लेवल पर थे अपनी युणुसेटि थी इ वीयर वागमार्य जब थे उन्हों ने उतना तो अपना डेवलब कर लिए थे उस समयां, हम यह ते उन्हीं थिपर पर किया तो प्रिया तह भी वह अधिकारी थे आधिकारी तो नोग यह आते हैं कुछ समय के लिए अपना कारेकाल पूरा करते हैं, चाहे पहला वाइस जाहें उनके कारेकाल में नहों लेकिन उसके पास साल बात दस साल बात उनिविशिटी अपडेट होगी क्योंकि रिजल्ट इमिजेट नहीं आएंगे उसके यह ध्यान देना चाहिए जिसको बोलते है मैं भी छे उनिविशिटी के लिए वाई च्छांसलर के शॉट लिस्ट ह पूछते हैं विजन डाकुमेंट तुम्हारा बताओ तुम्हारी क्या विजन है उनिविशिटी को अपडेट करने की क्या करोगे कहीं उसके बाद में ना तो राज्यपाल पूछता है ना तो उनको इधान में रहता है कि अपने यह बिजन बताता यह करना है करके फिर जो पूछता है उनिविशिटी पॉलिटीक उसके हिसाब से उनको चलाना पड़ता है बस इसको पौफुलर डिसिजन्स लेने पड़ते पौफुलर डिसिजजन्स कि यह इसका भी मनन नो दुके इसका मन नो दुके और पेपर में एक दिन निव चापके आए हमने सुनर इसका यूज कर लिया है अब सारे इुनिवेरिसिटि में सुलर पे चलेंगे बिजली का करोचा कम हो जाएगा बस वो घए है कि हमने संतोस ठाकरे से बातों की सिख्शक मद्दार संग की लेकि इस मद्दार संग इनने एक्चिन में क्या काम करना चीज़ मद्दार संग मद्दारों की क्या कमी आज खुल कर इनों का निश्चीत रुप से इनके संस्ता वाले भी वोट भी देंगे कि यह सिक्षकों की कमी है जब तुम सरकार से पूरी तरह सारी सुईदा के मांग करते हो तो सरकार के प्रति और बच्चों के प्रतिव 650 का करते हैं उसका कर्दय निर्वा करो उसका शिक्षक तूरा चूकर है इसलिए उसका वह मान सम्मान ये जैसा संतोश ताकर सहने बता यहन्तों किसी शिक्षक पर मुकादमा हो तो जज भी शिक्षक के सामने कीज़़की शिक्षक सर्वच आए क्योंकि शिक्ष़ा से ही वो जज भी जो नजय की कुरसी पर बैठा है वो भीश्ड़की पहुँचा तो उसके लिए गुरू का मान उतने ही यह भावना के साथ आज इनसे चर्चा हुई बहुत कुली चर्चा किसी सिक्षक बदार संग के चिक्षक ने किसी मदार ने इस टाइप की बात्ता नहीं की चिसीग제 मांने पार है है यदि शिक्षक अपडेट रहा तो निश्चित्रुप से हैं मद्दार संग भी अपडेट रहेगा यदि आप अपडेट रहेगा कोई बहारी व्यक्ति आपके मद्दार शेत्र में नहीं लगा सकता तो भी कमजोरी आपकी है जो मेनेजमेंट को यहां पर इस भाग में पार करना सरकार को इसमें इंट्र फेर करना पट रहा क्योंकि जो भी शिक्षक जाते हैं ऐसी सारी समस्या को छुपा लेते हैं रवह नहीं चुपा किन C कि अपनी कमिया निकाल के हम हमारा प्रोग्रेस कर सकते कमिया चुपा के हमारा प्रोग्रेस नहीं होता, इस बात की ओर ध्यान दिलाना चाहिए, संतोष डएक बहुत एक अच्छी मुलाकात, एक नए तरिकिक हाला कि शिक्षक मद्दार संग से, बात तो बद्दार हो की निए लेकिन जो संबंदित सब्जेक्ट की इशूस थे क्योंकि शिक्षा व्यवस्ता ऐसी होनी चाहिए कि हमको नहीं समाज का निर्मान करना है वह निर्मान की भावनायदी शिक्षक में रही तो उसको आदर भी मिलेगा और उसको कोई शिक्षक आमदार की कभी जरोत ही नहीं रह खुब खुब धन्यवाद आपने मेरी बात रखने के लिए आप उलाया है आपको बहुत बहुत धन्यवाद और दर्शकों को भी मेरा बहुत सारा धन्यवाद